अस्सलाम वालेकुम। आज हम exterior points of set की बात करेंगे और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल देखेंगे जो हमारे पास पेपर में आती हैं। वो एमसीक्यूज़ के तौर पे भी आती हैं और शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे भी आती हैं, तो उनको हम डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले हम Definition देखते हैं, exterior points of set. Exterior point, इसको पहले फिगर के तौर पे देखते हैं। ये हमारे पास क्या है, एक टोपोलॉजिकल स्पेस है एक्स, ठीक है, और ये इसका एक सबसेट ए है, ठीक है। अब एक पॉइंट एक्स इस ए का exterior Point कहलाएगा, ठीक है। अगर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक ओपन बाल ड्रा करेंगे और वो ओपन बाल इस ए के अंदर नहीं आएगी, उस ओपन बाल में एक भी ऐसा पॉइंट नहीं होगा जो ए के साथ क्या होगा, कंबाइन करेगा या ए के साथ इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारे पास ए का क्या कहलाएगा, exterior Point कहलाएगा। दूसरे लफ्ज़ों में हम इस तरह भी बोल सकते हैं कि ये हमारे पास एक टोपोलॉजिकल स्पेस एक्स है, ये उसका एक सबसेट है ए। अच्छा, ये अगर सबसेट ए है ये वाला, तो फिर ये बाहर वाला हिस्सा क्या कहलाएगा, ए का कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, ए के कॉम्प्लीमेंट में एक मैंने पॉइंट एक्स ले लिया, उसके ऊपर बॉल ड्रा की, ओपन बॉल ड्रा की। अगर वो ओपन बॉल उस ए के कॉम्प्लीमेंट के अंदर हमारे पास क्या करती है, लाई करती है, तो फिर हम क्या बोलेंगे कि ये वाला हमारे पास जो पॉइंट है ये ए कॉम्प्लीमेंट का इंटीरियर पॉइंट है और ए का क्या है, exterior Point है, ठीक है। अब Definition देखते हैं। वो कहता है let X be a topological space and A is a subset of X. A point X belong to A complement is called exterior point of A. मतलब ए कॉम्प्लीमेंट के अंदर जो पॉइंट आपके पास होगा वो exterior Point कहलाएगा ए का। If there exist open set U containing X such that X belong to U and U is a subset of A complement, कि अगर ए कॉम्प्लीमेंट के अंदर एक पॉइंट एक्स है, उसके ऊपर ओपन बाल ड्रा की, वो ओपन बाल आपके पास ए कॉम्प्लीमेंट के अंदर फुली कंटेन करती है, तो आप क्या बोलेंगे कि ये एक्स पॉइंट ए का exterior Point है और ए कॉम्प्लीमेंट का इंटीरियर पॉइंट है। मतलब कि exterior point of A is equal to interior point of A complement. ये आपके पास एक थ्योरम भी है, इसको हम इससे आगे वाले लेक्चर में प्रूव भी करेंगे, ठीक है। दूसरी Definition कि a point X is called exterior point of A if X is interior point of A complement. The set of exterior point of A is denoted by this symbol, exterior point of A से। इस तरह हम इसको डिनोट करते हैं। अच्छा, अब हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल है हमारे पास एक सबसेट, एक सेट एक्स दिया है और उसके ऊपर एक टोपोलॉजी टार डिफाइन है।
आपको एक सबसेट ए दे दिया है और बोला है इसका एक्सटी, इसके Exterior Point मालूम करें। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, जब भी इस तरह के Exterior Point इसके मालूम करने हैं तो हमने ए का कॉम्प्लीमेंट ले लेना है, ठीक है। ए का जब कॉम्प्लीमेंट लेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या करेंगे, एक्स डिफरेंस ए लिखेंगे। तो एक्स के अंदर एलिमेंट है one two three four five, difference A के एलिमेंट है वन टू थ्री। तो ए का जो कॉम्प्लीमेंट आएगा वो आएगा फोर एंड फाइव। जानते हैं कि वन टू थ्री और वन टू थ्री कॉमन आ गए, ये हम निकाल देंगे और फोर फाइव जो बाकी बच गए हम वो लिखेंगे। तो ये आपके पास क्या आएगा, ए कॉम्प्लीमेंट। अब ए कॉम्प्लीमेंट के जितने इंटीरियर पॉइंट होंगे वो इसके क्या होंगे, एक्सटीरियर होंगे। मतलब इसके इंटीरियर पॉइंट इसके क्या होंगे, Exterior Point होंगे। तो ए कॉम्प्लीमेंट के इंटीरियर, तो पीछे वाले लेक्चर में हमने इंटीरियर पॉइंट निकालने का तरीका देखा था कि चार इसका इंटीरियर पॉइंट होगा। अगर हमें कोई ऐसी बाल मिलती है जिस ए, ए, एक OpenSet मिलेगा जिसके अंदर चार होगा और वो पूरा का पूरा OpenSet इसके अंदर कंटेन करेगा, तो फिर चार इसका क्या होगा, इंटीरियर पॉइंट होगा। तो देखते हैं फोर इसमें भी है, इसमें है फोर, इसमें है, ये तीन सेट हमें ऐसे मिले जिनके अंदर फोर है। लेकिन हम देख सकते हैं कि इन तीनों सेट के अंदर कोई भी ऐसा सेट नहीं है, OpenSet नहीं है जो इसके अंदर कंटेन करे। तो इसका मतलब है चार इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है। अगर चार इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है तो फिर इसका Exterior Point भी नहीं है। इसी तरह पाँच में देखेंगे तो पाँच में भी हमें ऐसा कोई सेट नहीं मिलता, ठीक है, इन दो सेट में से कोई भी ऐसा सेट नहीं है जो इसके अंदर कंटेन करे। तो इसका मतलब पाँच भी इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है। अगर पाँच इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है तो फिर वो इसका Exterior Point भी नहीं है। तो इसका मतलब जो हमें ए का एक्सटीरियर मिलता है, एक्सटीरियर ऑफ ए मिलता है, वो क्या मिलता है, एक एम्प्टी सेट मिलता है कि इसका कोई भी पॉइंट एक्सटीरियर नहीं है, ठीक है। इसी तरह एक और Example देखते हैं। ए बी सी डी, ये एक सेट एक्स था, इसके ऊपर Topology टा डिफाइन थी। एक सेट आपको बी सी दे दिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका कॉम्प्लीमेंट मालूम करेंगे। तो कॉम्प्लीमेंट में बी सी कॉमन आ गया, बाकी ए डी बच गया। अब देखेंगे ये कॉम्प्लीमेंट के इंटीरियर पॉइंट कौन से हैं, तो ए इसका इंटीरियर पॉइंट है या नहीं। तो ए के लिए हम देखते हैं कि OpenSet ऐसा ज़रूर मिल जाता है जो इसके अंदर कंटेन करता है, तो इसका मतलब है ए इसका इंटीरियर पॉइंट है। ए इसका क्या है, इंटीरियर पॉइंट है। डी के लिए, डी के लिए हमें ऐसा कोई सेट भी नहीं मिलता, डी के लिए ऐसा कोई सेट नहीं मिलता जो इसके अंदर कंटेन करे, तो डी इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है। अगर डी इसका इंटीरियर नहीं है तो इसका एक्सटीरियर भी नहीं है। तो इसका मतलब जो एक्सटीरियर ऑफ ए मिला, जो एक्सटीरियर ऑफ ए मिला वो क्या मिला, ये वाला सेट मिला जिसके अंदर एक ही पॉइंट लाई करता है जो कि हमारे पास ए है, ठीक है। और ये वाला ए, ये वाला जो सेट है आपके पास ए का क्या है, एक्सटीरियर है, और ये वाला इंटीरियर किसका है, ए कॉम्प्लीमेंट का है। ए कॉम्प्लीमेंट का ये इंटीरियर है और ए का क्या है, एक्सटीरियर है। इस बात को आपने बार बार बता रहा हूँ, याद रखना है, ये आपको एमसीक्यूज़ में पूछी जाएगी। अब हम इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट Example और भी देखते हैं।
अब हमने बताना है कि set of real number, set of rational, irrational, natural number and set of integer के exterior Point कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सेट ऑफ रियल नंबर की। इसका हमने क्या मालूम करना है, एक्सटीरियर मालूम करना है। तो हम जानते हैं कि exterior point of set of real number will be equal to the interior of R का कॉम्प्लीमेंट। तो आर का कॉम्प्लीमेंट जब हम लेंगे तो वो हमारे पास क्या आएगा, आर का कॉम्प्लीमेंट वो हमारे पास एक फाई आ जाएगा। आर का कॉम्प्लीमेंट क्या आ जाएगा, फाई आ जाएगा, ठीक है। तो फाई आ जाएगा। तो इंटीरियर पॉइंट ऑफ फाई हमारे पास क्या होंगे, वो हमारे पास फाई ही होगा। जैसा कि हमने पीछे वाले लेक्चर में देखा था कि फाई आपके पास एक OpenSet है, ठीक है, तो इसका इंटीरियर आपके पास क्या आएगा, फाई OpenSet का इंटीरियर इटसेल्फ आता है, ठीक है। तो फाई का इंटीरियर आपके पास क्या आएगा, फाई ही आएगा। जब हम बात करेंगे सेट ऑफ रैशनल नंबर की, तो एक्सटीरियर हमने मालूम करना है, किसका मालूम करना है, रैशनल नंबर का। तो इंटीरियर क्या होएगा, इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो रैशनल नंबर का कॉम्प्लीमेंट क्या आता है, इर्रेशनल नंबर आता है। तो इर्रेशनल नंबर का इंटीरियर हमने पीछे वाले लेक्चर में देखा था कि वो भी हमारे पास क्या आता है, फाई ही आता है। और फाई क्यों आता है, इस वजह से आता है कि हम जब भी आर के ऊपर, ठीक है, ये हमारे पास रियल लाइन आर है और हम जानते हैं कि ये कोई भी दो पॉइंट हैं, अगर मैं इनको इर्रेशनल मान लूँ कि ये भी आपके पास आर वन, आर टू और ये आर थ्री, ये इर्रेशनल नंबर हैं, तो इनके दरमियान इन्फिनिट नंबर ऑफ हमारे पास रैशनल मौजूद होंगे। इनको मैंने बहुत ज़्यादा अपनी आसानी के लिए गैप पे लिखा है, ठीक है। तो ये अगर इर्रेशनल नंबर हैं तो इनके दरमियान infinite number of rational number होंगे, और जैसे किसी इर्रेशनल नंबर के ऊपर ओपन बाल ड्रा करेंगे तो वो बहुत सारे रैशनल नंबर भी अपने अंदर कंटेन करेगी। जैसे ही वो रैशनल नंबर अपने अंदर कंटेन करेगी, मतलब आर वन के ऊपर जो बाल हम ड्रा करेंगे, आर वन एक सेट यू के अंदर होगा और वो यू कभी भी कंटेन नहीं करेगा सेट ऑफ इर्रेशनल नंबर के अंदर। तो अगर वो कंटेन नहीं करेगा तो इसका मतलब आर वन इसका इंटीरियर पॉइंट भी नहीं है, आर वन इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है। इसी तरह हर पॉइंट के लिए हमें यही कंडीशन मिलेगी, तो इसका मतलब interior point of Q prime, मतलब इर्रेशनल नंबर का इंटीरियर का सेट फाई आता है, इसका इंटीरियर तो इसका एक्सटीरियर भी आपके पास क्या आएगा, फाई आएगा। सेम रीज़न के साथ जब आप इर्रेशनल नंबर की बात करते हैं तो उसके एक्सटीरियर इर्रेशनल क्या, क्या आएगा, इंटीरियर ऑफ Q मालूम करेंगे और वो भी आपके पास क्या आता है, फाई ही आता है। अच्छा, अब हम बात करते हैं नेचुरल नंबर की। तो जब हम सेट ऑफ नेचुरल नंबर की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, Exterior of set of natural number is equal to interior of complement of natural number. अच्छा, नेचुरल नंबर का कॉम्प्लीमेंट किस तरह हमारे पास, किस तरह का होगा? वो इस तरह का हमारे पास होगा कि फ़र्ज़ किया ये R है आपके पास और ये हमारे पास सेट ऑफ नेचुरल नंबर शुरू होते हैं one two three four and up to so on, ठीक है। अच्छा, ये हमारे पास क्या है, नेचुरल नंबर के पॉइंट्स हैं। जब हम कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो वन टू थ्री फोर ये वाले जो आपके पास पॉइंट हैं ये एक्सक्लूड हो जाएंगे और हमें जो नेचुरल नंबर का कॉम्प्लीमेंट मिलेगा वो कुछ इस तरह से मिलेगा, वन से टू तक का ओपन इंटरवल यूनियन, टू से थ्री का ओपन इंटरवल यूनियन, थ्री से फोर का open interval union and up to so on, इस तरह के हमारे पास चलते जाएंगे। मतलब कि ये आपको नेचुरल नंबर का क्या मिला, कॉम्प्लीमेंट मिल गया R के अंदर। अच्छा, जब हम इसका इंटीरियर मालूम करेंगे, जब हम इसका क्या मालूम करेंगे, इंटीरियर मालूम करेंगे, तो हमने पढ़ा था कि ओपन इंटरवल का interior as it is open interval ही होता है, मतलब ये इसका इंटीरियर में ये पूरे के पूरे इंटरवल ऐसे ही आ जाएंगे आपके पास। तो जो इंटीरियर ऑफ एन कॉम्प्लीमेंट है वो आपके पास क्या होगा, वो एक्सटीरियर नहीं होगा एन का, वो एक्सटीरियर होगा एन का। तो मतलब एक्सटीरियर ऑफ एन आपके पास क्या आ जाएगा, ये वाला सेट इस तरह का आ जाएगा, वन से टू ओपन इंटरवल यूनियन टू से थ्री ओपन इंटरवल यूनियन थ्री से four open interval and up to so on. ये आपके पास क्या आएगा, एन का एक्सटीरियर आ जाएगा। इसी तरह हम जी में भी देखेंगे तो जी में हमारे पास इस तरह plus minus one, plus minus two, plus minus three, plus minus four चलते जाएंगे और पास हमारे पास क्या आएगा, ज़ीरो होगा। तो हमें जो एक्सटीरियर मिलेगा, इसी तरह जो हमें मिलेगा exterior of set of integer मिलेगा, वो क्या मिलेगा हमारे पास, वो हमें इस तरह की शक्ल का मिलेगा। मतलब यू से हमारे पास ज़ीरो से वन यूनियन वन से two union up to so on, इसी तरह चलता जाएगा। और इससे पीछे को हमें क्या मिलेगा, ज़ीरो से माइनस वन यूनियन माइनस वन से minus two and up to so on, ये इसी तरह हमारे पास पीछे आता जाएगा। तो ये एक्सटीरियर ऑफ आपके पास क्या होएगा, सेट ऑफ इंटीजर आपके पास आ जाएगा। इसके बाद हमें एक सेट दिया है ए, हमने क्या मालूम करना है, इसका एक्सटीरियर मालूम करना है, ठीक है। ए का एक्सटीरियर मालूम करना है तो सबसे पहले हम ए कॉम्प्लीमेंट देखते हैं, हम ए कॉम्प्लीमेंट का इंटीरियर मालूम करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि जो ए का एक्सटीरियर होगा, ए का जो एक्सटीरियर होगा वो उसके कॉम्प्लीमेंट का इंटीरियर होगा, ठीक है। ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। अच्छा, इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे R के अंदर, हम इसको ड्रा करके देखते हैं, ये कुछ इस तरह से शक्ल बनेगी आपके पास।
ये आपके पास माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो तक आ रहा है, ठीक है, और वन पे ये क्लोज है और वन से ये क्या जा रहा है आपके पास, पॉजिटिव इन्फिनिटी तक जा रहा है। ये इस तरह से इंटरवल बनता है। जब कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो ये वाला पोर्शन हम क्या करेंगे, निकाल देंगे, और इधर से ये वाला पोर्शन भी हम निकाल देंगे, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट जब लेंगे, ये वाला पोर्शन जब निकालेंगे तो ये आपके पास क्या आएगा, ज़ीरो इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि वन इसके अंदर इंक्लूड था, वन तो निकल गया, तो इसका मतलब अब वन से पीछे पीछे वाले नंबर बच जाएंगे, तो इसका मतलब वन एक्सक्लूड हो जाएगा, ज़ीरो इंक्लूड हो जाएगा और एक्स क्या हो जाएगा, इंक्लूड। ये आपके पास क्या आ जाएगा, ए का कॉम्प्लीमेंट आ गया। अब इसके हमने क्या मालूम करने हैं, ए कॉम्प्लीमेंट के इंटीरियर मालूम करने हैं, इसका सेट ऑफ इंटीरियर मालूम करना है। तो जो इंटीरियर होगा ए कॉम्प्लीमेंट का वो क्या होगा, हम जानते हैं जो क्लोज्ड आपके पास होता था उसको तो आप एक्सक्लूड कर देते थे और ओपन एज it is रह जाता था। ज़ीरो तो इंक्लूड नहीं ना करेंगे, क्योंकि ज़ीरो के ऊपर जैसे ही हम कोई बाल ड्रा करेंगे, जिस तरह जैसे ये है ज़ीरो से वन, ठीक है, ज़ीरो तो इंक्लूड है, जैसे ही ज़ीरो के ऊपर ओपन बाल ड्रा करेंगे तो वो इंटरवल से बाहर चली जाएगी, वो तो इसके अंदर कंटेन ही नहीं करेगी। तो इसीलिए हम कहते हैं कि ज़ीरो तो इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं है, तो ज़ीरो एक्सक्लूड कर दिया, ए आपके वन है, आपके पास पहले एक्सक्लूड था, तो इसका ए कॉम्प्लीमेंट का इंटीरियर ये आया। और जो ए कॉम्प्लीमेंट का इंटीरियर है वो क्या होता है, वो एक्सटीरियर होता है ए का। तो इस ए का जो एक्सटीरियर आता है वो आपके पास ज़ीरो और वन आता है ओपन इंटरवल में, ठीक है। अब आपके पास x is equal to R दिया है, ठीक है, और आपने मालूम करना है exterior point ऑफ बी, इस, इस बी का exterior Point मालूम करना है। बी आपके पास फाई है और बी आपके पास क्या है, एक्स है। तो आपने फाई देखना है, ठीक है, आपने फाई का क्या मालूम करना है, एक्सटीरियर मालूम करना है। तो आप क्या करेंगे, इंटीरियर मालूम करेंगे किसका, फाई कॉम्प्लीमेंट का। तो फाई कॉम्प्लीमेंट आपके पास क्या आएगा, पूरे का पूरा आर आ जाएगा, और आर का इंटीरियर आपने पहले बात की थी वो क्या है, आर है। तो एक्सटीरियर ऑफ फाई आपके पास क्या आ जाएगा, पूरी की पूरी रियल लाइन आर आ जाएगी। सिमिलरली जब आपने एक्सटीरियर ऑफ एक्स मालूम करना है, एक्स जो कि आर है आपके पास, तो आप क्या मालूम करोगे, इंटीरियर मालूम करोगे एक्स का कॉम्प्लीमेंट, जो कि आपके पास क्या आएगा, फाई आएगा, और फाई आपके पास OpenSet है, तो OpenSet का इंटीरियर आपके पास वो सेट क्या आता है, इटसेल्फ आता है, जो आपने पीछे वाले लेक्चर में बात की थी कि अगर ए आपके पास OpenSet है तो फिर ए का इंटीरियर आपके पास ए ही आएगा, और अगर ये कंडीशन आपके पास सेटिस्फाई करती है तो फिर आपके पास क्या है, ए ओपन है, मतलब ये if and only if condition के साथ आपके पास है। इसको हम आगे वाले लेक्चर में प्रूव भी करेंगे इंशाल्लाह। तो अब तक के लिए इतना ही काम था। ये हमारे पास टॉपिक था exterior point of set. इसमें किसी किस्म की अगर आपको समझ नहीं आई हो तो आप कमेंट में ज़रूर मुझसे पूछिएगा। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।